बूर्णिंग फ्रेंट्स जैसा कि हम परणे थे मौलिक अदिकार और मौलिक अदिकार में हमने समतागा अधिकार पढ़ लिया था जिसको समानतागा अधिकार भी कहते हैं जस्ट पिछले वीडियो से आगे आज पढ़ना शुरू करते हैं तो जस्ट अगला अधिकार है सवतंतरता का अधिकार अनुचेद 19 से 22 तक दिया गया है अनुचेद 19 के अंतरगत अगर हम बात करें तो जो पहला अधिकार दिया गया है वो यह है कि सभी नागरिकों को वाग अभिवक्ति की सवतंतरता परदान की गई है और यह अनुचेद 19 के एक एक अंतरगत दिया गया है RTIE यानि Right to Information और Price की सवतंतरता यह दोनों इसी अनुचेद में ही अंतरनीहीत है बना है थियारों की सांतिपूर्ण तरीके से समयलन करने की सवतंतरता पर अनुचेद 19 में, अनुचेद 19 एक वी में दी गई है इसी तरज, संगम या समुष बनाने की सवतंतरता अनुचेद 19 एक सी में दी गई है भारत के राजे सेतर में सर्वतर यानि कहीं पर भी निर्बाद बिनना किसी रोकटोक के आवागमन या आने जाने की सवतंतरता परदान की गई है अनुचेद एक के अनुचेद उनिस एक डी में भारत के राजेशेतर के किसी भी भाग में निवास करने वह बसने की सवतंतरता अनुचेद 19.1 जी में दी गई है अब देखो यहाँ पर थोड़ी ध्यान देने वाली बात है कि अनुचेद 19.1 F वह अनुचेद 31 में पहले संपती का अधिकार दिया गया था क्योंकि मूल सविदान में साथ मौलिक अधिकार थे लेकिन 44.1 F संपती का अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूचिशे स्मार्प कर दिया गया और वरतमान में यह जो संपती का अधिकार है यह अनुचेद 300 A में केवल एक विदी का अधिकार के रूप में वर्णी तो है अनुचेद 20 में दिया गया है अपराद के लिए दो सिद्धी के समन में सरक्षना कोई विद्धी किसी अपराद के लिए तब तक दो सिद्धी नहीं टारा जा सकता जब तक कि उसने इसा कारी करने के समय जो अपराद के रूप में आरूपी थे यानि कोई विद्धी ने इसा कारी किया है जो कि अपराद है जो की कानूनन अपराद है किसी प्रवरित विदी का अतिकर्वन नहीं किया है यानि उसमें कोई कानून चल रहा है परचलन में है और उस कानून का अगर उलंगन नहीं किया है उस वेक्ति ने जो कारिय किया है अगर उस कारिय से परचलित उस समय परचलित विदी का अगर अतिकर्मन नहीं होता है या उलंगन नहीं होता है या फिर उससे अधिक दंड का बागी नहीं होगा जो उस अपराद को किये जाने के समय परचलित विधी के अधिक अधियारोपित की जा सकती ते कहने का मतलब है अगर किशी वेक्ति ने अपराद कर भी दिया है तो उस अपराद के लिए जो सवीदान में जो विधी परचलित है या इस्तापित है उस विधी के अनुशारी उसको दंड दिया जा सकता है उस विधी के विरुद जाकर उस वेक्ति को दंड दंड नहीं किया जा सकता है या फिर उस विधी से अधिक दंड नहीं किया जा सकता ये बात किसमें दी गई है ये अनुचेद 20-1 में ठीक है जस्ट अगला है किसी वेक्ति को एक अपराद के लिए एक से अधिक बार दंडित नहीं किया जा सकता ये दिया गया है आर्टिकल 20-2 में यानि कोई वेक्ति अगर एक बार उस वेक्ति ने अपराद किया है तो उस अपराद के लिए अभियुक्त यानि जिस पर आरोप लगाए गया है किसी वेक्ति को स्वे में अपने विरुद साक्सी या गवा होने के लिए बादे नहीं किया जा सकता ये दिया गया है अनुचेद 20-3 में आर्टिकल 21 प्राण और देहिक सर्तंतरता किसी वेक्ति को उसक प्राण या देहिक सर्तंतरता से वीदी द्वारा इस्तावित परकरिया के अनुचेद किया जा सकता है यानि कानून में जो प्रोसेस है कानून में जो परकरिया है उसके अनुचेद 21 में एक नया अनुचेद जुड़ा गया यानि अनुचेद 21 को जोड़ा गया जिसम कहा गया है कि 6-14 वर्ष के बच्चों के लिए 6-14 वर्ष के बच्चे के लिए प्रात्मिक शिक्षा प्राइमरी एजुकेशन का अनिवारिय प्रावदान होगा यानि 6 से 14 वर्ष के जो भी बच्चे हैं उनके लिए प्रात्मिक शिक्षा अनिवारिये रूप से प्रात्मिक शिक्षा परदान के जाएगे अनुछेद 22 आर्टिकल 22 के अंतरगत कुछ दसाओं में किसी वेक्ति को गिरफतारी एम निरोज से स्रक्षन परदान किया गया है इसके अंतरगत किसी भी वेक्ति को मनमाने तरीके से बंदी नहीं बनाया जा सकता और बंदी बनाये गए वेक्ति को बंदी बनाए जाने के कारणों की सूचना दी जाएगी यानि जानकरी दी जाएगी और उसे अपने मन पसंद वकील से प्रामर्स का अधिकार होगा तता उसे 24 गंटे के अंतरगत नायले के समक्स पेस करना होगा जिसमें यात्रा का समय सामिल नहीं होगा लेकिन यहां थोड़ी द्यान दने वाली बात है लेकिन 24 गंटे की यह समय सिमा का पालन लेकिन जो 24 गंटे की यह जो समय सिमा है इसका पालन किसी विदेशी या सत्रुदेश के नागरिक या निवारत निरोध के अंतरगत बंदी बनाएगे वेक्ति के लिए नहीं है इसी के अंतरगत अनुचेद बाइस चार से अनुचेद बाइस साथ के अनुसार जिस वेक्ति को निवारक निरोद के अंतरगत गिरफतार किया गया है वह अपनी गिरफतारी का कारण जान सकता है और अपनी विदिक्स और वह विदिक साहिता भी प्राप्त कर सकता है शेयर करें और चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करें